दोस्तों नमस्कार, मैं मोगा से डॉक्टर अमरीक सिंह कंडा। आप मेरे प्रोग्राम सुनते रहते हो और मेरे बहुत सारे आर्टिकल्स आप अखबारों में, मैगजीन में पढ़ते रहते हो। मैं हर रोज़ आपके लिए कुछ ना कुछ सेहत संबंधी आर्टिकल लेके हाजिर होता हूँ। आज मैं आपको हीमोफीलिया के बारे में बताने जा रहा हूँ। हीमोफीलिया क्या है, इसके लक्षण क्या है, इसका ट्रीटमेंट क्या है। हीमोफीलिया एक आनुवंशिक बीमारी है जो माता पिता से होने वाले बच्चे में भी जा सकती है। गुणसूत्र इस बीमारी की वाहक आगे भेजने, जैसे अपन हेरिडिटी कहते हैं, और ये बीमारी पुरुषों में ज़्यादा देखने को मिलती है। जब कोई व्यक्ति हीमोफीलिया से पीड़ित होता है तो उन्हें थोड़ी बहुत चोट लग जाती है तो उसका खून रुकना, खून बहना रुकता नहीं। ऐसे में यदि इस तरह के लोगों का एक्सीडेंट हो जाए तो यह उनकी ज़िंदगी के लिए घातक भी हो सकता है, क्योंकि एक्सीडेंट में आई चोट के बाद इन लोगों में खून के बहाव को रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। इस रोग के होने का कारण एक रक्त प्रोटीन की कमी होती है जिसे क्लांटिंग फैक्टर कहा जाता है। इस फैक्टर की विशेषता ये है कि ये बहते हुए हीमोफीलिया के जो मुख्य लक्षण हैं वो इस तरह हैं। शरीर में नीले नीले निशानों का बनना, नाक से खून का बहना, आंखों के अंदर खून का निकलना, जोड़ों में सूजन इत्यादि। इस बीमारी की गंभीरता क्लाटिंग फैक्टर पर निर्भर करती है। इसी के आधार पर हीमोफीलिया की तीन अवस्थाएं होती हैं। सबसे पहले है माइल्ड हीमोफीलिया। ये उतना गंभीर नहीं है और इस बीमारी का पता तब चलता है जब आपकी कोई सर्जरी हुई हो या फिर यदि आपको किसी कारण से गंभीर चोट लग जाए तभी रक्त स्राव होता है। इस बीमारी में क्लाटिंग फैक्टर का स्तर सामान्य पाँच परसेंट ही होता है। दूसरी है मॉडरेट हीमोफीलिया। ये ज़्यादा गंभीर नहीं है और कभी-कभी रक्तस्राव होता है, लेकिन यदि आपको गिरने से चोट लग जाए, मोच या फिर तनाव हो तो रक्तस्राव हो, हो सकता है। हीमोफीलिया की इस अवस्था में क्लाटिंग फैक्टर का स्तर सामान्य स्तर एक से पाँच परसेंट तक होता है। सो दोस्तों, तीसरी है सीवियर सीवियर हीमोफीलिया। यदि क्लाटिंग फैक्टर सामान्य स्तर एक परसेंट से भी कम हो तो इस प्रकार की हीमोफीलिया गंभीर हो जाती है। इस बीमारी में बिना किसी वजह के हफ्ते में एक या उससे अधिक बार खून बहता है। सो मॉडरेट या सीवियर हीमोफीलिया वाले रोग, रोगियों में जन्म से यहाँ तक कि जन्म से कुछ समय बाद तब भी इस बीमारी के कोई लक्षण नहीं दिखते। कई बच्चों में निम्नलिखित ये लक्षण दिख, दिखते हैं। यदि शिशु लड़का है तो उसका खतना हो तो खतना के समय बहुत ज़्यादा रक्त बहता है। त्वचा को बहुत देर तक मसलने से या फिर दांत आने के समय बहुत ज़्यादा खून बहता है। शिशु के शिशु के चलने सीखने समय जोड़ों या मांसपेशियों में चोट लगने या फिर सूजन होने पर ये रक्त बहता है। लगातार गिरने या फिर चोट, लगातार गिरने या फिर चोट लगने पर बहुत रक्त बहता है। सो इसका ट्रीटमेंट क्या है दोस्तों? इसका ट्रीटमेंट है एस ग्रुप, सी ग्रुप और पी ग्रुप, ये इसका ट्रीटमेंट है। सो किसी को इस इस बीमारी से कोई पीड़ित हो तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है nine eight double five seven three five triple six, अठानवे पाँच सतवंजा पैंतीस छः छियाठ। सो मेरा ईमेल है A S Kanda Moga Gmail dot com. दोस्तों, ये जो मैं आर्टिकल्स आपको बताता हूँ, ये आप आगे शेयर कीजिए, किसी का भला हो, सो कर भला हो भला, अंत भले का भला। एक पल का, एक क्षण का, किसी को नहीं पता। पंजाबी में कहावत है, कहते हैं पता नहीं ਕਦੋਂ ਕਿਹਦੀ ਫੂਕ ਨਿਕਲ ਜਾਣੀ है। सो दोस्तों, सब सबको नमस्कार।